हेलो स्टूडेंट, आज के क्लास में हम सीखने वाले हैं series division के क्वेश्चन को सिंपल करना, यानी कि उनको सॉल्व कैसे करते हैं। इसको हम लैडर क्वेश्चन भी कहते हैं। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में कभी कभी इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं। शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, इसको हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करना है इस क्वेश्चन को, सब दिया क्या है, 45 है। 45 minus 43, 43 upon 1 plus 1 upon 3 plus 1 upon 2 plus 3 upon 2 plus 1 upon 4। तो ये इस तरीके का क्वेश्चन दिया है। इसमें series division भी इसको बोलते हैं और इसको लैडर क्वेश्चन भी बोलते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे नीचे से स्टार्ट करेंगे। कहाँ से, 2 प्लस 1 अपॉन 4, ये सबसे नीचे है जो भी टर्म्स है। सबसे पहले इसको हम सिंपल करेंगे। तो सबसे पहले हम सिंपल करेंगे 2 प्लस 1 अपॉन 4 को। तो 2 प्लस 1 अपॉन 4 कितना आ जाएगा, 4 इंटू 2 कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। 8 प्लस 1, ये वाला 1 ऐड होगा, 8 प्लस 1 क्योंकि बीच में प्लस का निशान है, तो 8 प्लस 1 अपॉन 4, तो क्या आएगा, 9 अपॉन 4 आ जाएगा। ठीक है, तो क्या आएगा, ये 2 प्लस 1 अपॉन 4 की जगह 9 अपॉन 4 आ जाएगा। तो 2 प्लस 1 अपॉन 4 की जगह हम 9 अपॉन 4 लिख देते हैं। इसको डिलीट करते रहते हैं साथ के साथ में। आप क्या करेंगे, आप अपनी कॉपी में दोबारा क्वेश्चन लिखेंगे, उसको चेंज करके, जैसे 2 प्लस 1 अपॉन 4 है तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ 9 अपॉन 4 हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, 9 अपॉन 4। तो यहाँ हम 9 अपॉन 4 लिख लेंगे। 9 अपॉन 4 मैंने लिख दिया है। अब जब ये डबल रेशियो यानी कि डबल फ्रैक्शन होता है, ऊपर वाले नंबर को कोई नीचे वाला अगर फ्रैक्शन डिवाइड करता है तो क्या करते हैं, जैसे 3 अपॉन 9 अपॉन 4 है तो नीचे वाला ये डबल फ्रैक्शन है 9 अपॉन 4, तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर जाके क्या हो जाएगा, 3 इंटू मल्टीप्लाई होगा और ये इन्वर्स हो जाएगा, यानी कि 4 ऊपर आ जाएगा और 9 नीचे ही रह जाएगा। तो 4 अपॉन 9 है, तो जो 9 अपॉन 4 है उसको हमने मल्टीप्लाई करके 4 अपॉन 9 लिख लिया। इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं जो डबल डिवीजन होता है। अगर डबल डिवीजन होता है, ऊपर वाला नंबर फ्रैक्शन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर नीचे वाला नंबर जो डिनोमिनेटर है वो फ्रैक्शन है तो हम क्या करते हैं, उसको ऊपर वाले या न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करके और उसको इन्वर्स कर देते हैं। जैसे 9/4 को मैंने 4/9 कर दिया है, तो ये क्या हो जाएगा, 2 प्लस 3 इंटू 4/9 हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, 3 इंटू 4/9 हो जाएगा। तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, 3 इंटू 4/9। क्या लिखेंगे, 3 इंटू 4/9। इसको लिख लेते हैं। अब हम लिखेंगे यहाँ 3 इंटू 4/9। ठीक है, 3 इंटू 4/9, 3 से फिर 9 कट जाएगा तो क्या बचेगा, 4/3 बचेगा। तो 2 प्लस 4/3 हो जाएगा। फिर इसको डिलीट कर लेते हैं। आप अपने काट काट के कॉपी में नेक्स्ट नेक्स्ट लिखते रहिएगा। तो ये क्या हो जाएगा, 4/3 हो जाएगा। ठीक है, 2 प्लस 4/3।
इसको लिख लेते हैं 2 + 4/3 आ गया ये। अब इसको फिर 2 + 4/3 को हम फिर सिंपल करते हैं, क्या आएगा इसको देख लेते हैं। 2 + 4/3 क्या आएगा, आप वैसे सीधे सीधे लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ। 2 + 4/3 हो जाएगा, 3 × 2 कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, प्लस 4, तो 6 + 4/3 कितना हो जाएगा, 10/3 हो जाएगा, इक्वल टू कितना होगा, 10/3। तो 2 + 4/3 की जगह क्या लिखेंगे, 10/3 लिखेंगे। तो हम लिखते हैं 2 + 4/3 की जगह क्या लिखेंगे, 10/3, 10/3 हो जाएगा ये। और ये फिर देखिए डबल रेशियो आ गया, यानी कि ऊपर वाले नंबर को नीचे जो फ्रैक्शन है उससे हम डिवाइड कर रहे हैं। जब ये डबल हो जाता है, यानी कि ऊपर अगर कोई नंबर है और उसको नीचे फ्रैक्शन से हम डिवाइड कर रहे हैं, जैसे 1/10/3 है, ठीक है, तो नीचे वाला 10/3 है, तो इसको हम 10/3 से 1 को डिवाइड करेंगे तो क्या करेंगे, 1 ऐसे ही रहने देंगे, जो न्यूमरेटर होता है उसको ऐसे ही लिखते हैं, और उसके बाद मल्टीप्लाई का हम ऑपरेटर लगाते हैं और जो नीचे का नंबर होता है उसको हम इन्वर्स कर देते हैं, यानी कि अब 3/10 हो जाएगा। 10/3 की जगह क्या हो जाएगा, 3/10, ठीक है। तो 1/10/3 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 3/10 लिख सकते हैं। तो 1 × 3 कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, तो 3/10 ही रहेगा ये। तो इस पूरे की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 3/10, ठीक है। तो वही हम करेंगे, इसकी जगह हमने लिख लिया 3/10, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम सिंपल करेंगे, 3 प्लस, इसको सिंपल करेंगे 3 + 3/10 को। तो इसको कैसे सिंपल करेंगे, बिल्कुल सेम तरीके से, सेम मेथड है, हम नीचे से ऊपर चलते रहेंगे और सिंपल करते रहेंगे। तो 3 + 3/10 क्या हो जाएगा बताइए, 10 × 3 कितना हो जाएगा, 30 + 3 33/10 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 33/10। तो 3 + 3/10 की जगह क्या लिख सकते हैं हम, 33/10 लिख सकते हैं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, 33/10। तो ये 33/10 होया, तो 33/10 हमने लिख दिया। अब ये देखिए क्या आया, अब इसको हम सिंपल करेंगे, ये 1/33/10 है, तो 1/33/10 है, 1 को हम 33/10 से डिवाइड कर रहे हैं, तो जो नीचे वाला अगर डिनोमिनेटर है और वो फ्रैक्शन है तो उसका क्या करते हैं हम, उसको ऊपर जाके मल्टीप्लाई करके इन्वर्स कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा बताइए, 1/33/10 कितना हो जाएगा, इसको हम यहाँ समझा देते हैं। 1/33 और अपॉन 10 है, तो क्या करेंगे इसको हम 1 ऊपर वाला ऐसे ही रहेगा न्यूमरेटर, और जो डिनोमिनेटर है उसको हम ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई करेंगे और इन्वर्स कर देंगे, यानी कि 33/10 है तो इसका इन्वर्स क्या हो जाएगा, इसका उल्टा क्या हो जाएगा, या इसको हम व्युत्क्रम भी कहते हैं, 10/33 हो जाएगा, ठीक है। 10/33 हो गया। तो 1 × 10/33 10/33 ही रहेगा। तो 1/33/10 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 10/33 लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, 10/33। तो इस पूरे की जगह हम क्या लिखेंगे, 10/33, ठीक है। हम 10/33 लिख लेंगे, 10/33 हो गया।
ठीक है, अब हम इसको सिंपल करेंगे, किसको सिंपल करेंगे, 1 + 10/33 को। तो इसको फिर हम सिंपल करेंगे, सिंपल बिल्कुल सेम मेथड से सिंपल करेंगे। इस पूरे को हम सिंपल करेंगे 1 + 10/33, तो 1 + 10/33, तो 33 इंटू 1 कितना आया, 33 आया, प्लस 10, बीच में प्लस है तो प्लस होगा, माइनस है तो माइनस हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो 33 प्लस 10 कितना होगा, 43 होगा, तो 43/33 कितना हो जाएगा, 43/33। तो इस पूरे की जगह यानी कि 1 + 10/33 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 43/33। तो हम लिख लेते हैं, ये कितना हो जाएगा, 43/33 हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, 43/33। अब ये देखिए 43 को हम 43/33 से डिवाइड कर रहे हैं, तो बिल्कुल सेम तरीके से जो पहले मैंने बताया है, ये डबल रेशियो हो गया है नीचे वाला, तो इसको क्या करेंगे, ऊपर ले जाके उल्टा कर देंगे। क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे। तो 45 हम ऐसे ही लिखेंगे, ये पहला वाला नंबर अलग है, माइनस का निशान है, और 43 है, और इंटू ये 43/33 है, तो ये 33/43 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 33/43। 43 से 43 कट जाएगा तो क्या बचेगा, 45 माइनस 33 कितना आ जाएगा, 12 इसका आंसर हो जाएगा। कितना आंसर होगा, 12। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि ऐड और सब्सट्रैक्ट जो फ्रैक्शन होते हैं उनको कैसे ऐड और सब्सट्रैक्ट करते हैं। अगर आपको फ्रैक्शन ऐड और सब्सट्रैक्ट नहीं करना आ रहा तो मेरे क्लास में एडिशन और सब्सट्रैक्शन का वीडियो पड़ा है, उसमें जाके आप देख सकते हैं। इसका आंसर 12 हो गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नेक्स्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, ये भी सेम series division का क्वेश्चन है, इसको ladder question भी कहते हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे नीचे से स्टार्ट करेंगे, यानी कि 1 + 4/5 है, तो सबसे पहले इसको सिंपल हम करेंगे। तो लिख लेते हैं 1 + 4/5 है, इसको सिंपल करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 5 1 जा 5, कितना होगा, 5 1 जा 5, प्लस बीच में ये प्लस का निशान है तो प्लस लगाएंगे, ठीक है, प्लस 4 और नीचे जो 5 है उसको ऐसे ही लिख देंगे, तो कितना हो जाएगा, 5 + 4 9/5 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 9/5। तो 1 + 4/5 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, इस पूरे की जगह बताइए क्या लिख सकते हैं, 9/5। 1 + 4/5 सिंपल करके 9/5 आया, तो हम इसकी जगह क्या लिख लेते हैं, 9/5। ठीक है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप हम सॉल्व करेंगे। इसकी जगह हो जाएगा 9/5। ठीक है, अब क्या आया, 3/9/5। अब इसको हम सिंपल करते हैं, 3/9/5 को इसको इरेज कर देते हैं।
3 अपॉन, ठीक है, अब इस पूरे को हम सॉल्व करेंगे 3 अपॉन 9 अपॉन 5 को। तो कैसे सॉल्व करेंगे, 3 अपॉन 9 अपॉन 5 है, यानी कि नीचे का जो नंबर है वो फ्रैक्शन है, ऊपर का फ्रैक्शन नहीं है। तो हम इसको सिंपल करने के लिए क्या करेंगे, न्यूमरेटर को ऐसे ही लिखेंगे, जो अंश है, ठीक है, अंश को ऐसे ही लिख दिया, 3 लिख दिया, इंटू इंटू का निशान लगाएंगे। अब ये जो नीचे का फ्रैक्शन नंबर होता है इसका हम इन्वर्स यानी कि व्युत्क्रम या इसका उल्टा ले लेते हैं। अगर 9/5 है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, 5/9 हो जाएगा। 5 ऊपर चला जाएगा, 9 नीचे रह जाएगा, ठीक है, 5/9 हो जाएगा। 3 से ये डिवाइड हो रहा है, 3 3 या 9, तो कितना आएगा, 5/3 आएगा, ठीक है, 5/3 आएगा। तो हम इस पूरे की जगह क्या लिख सकते हैं, ये 3/9 अपॉन 5 है तो इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, 5/3 लिख सकते हैं। तो इसकी जगह हम 5/3 लिख लेते हैं, इसको इरेज करके क्या लिखेंगे, 5/3, ठीक है, इसको इरेज कर लेते हैं, इस पूरे को इरेज कर देते हैं और 5/3 हम लिख लेते हैं। क्या लिख लेते हैं, 5/3, ठीक है, कितना हो जाएगा ये 5/3, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस 2 प्लस 5 अपॉन 3 को सिंपल करेंगे। तो कैसे सिंपल करेंगे, बिल्कुल सेम स्टेप है, 2 प्लस 5 अपॉन 3 लिखेंगे और इसको हम सिंपल करेंगे। 3 इंटू 2 कितने हो गए, 6 हो गए, और प्लस 5, ये बीच में प्लस का है तो प्लस 5 अपॉन 3, तो 6 प्लस 5 कितना हो जाएगा, 11, तो 11 अपॉन 3 हो जाएगा। तो 2 प्लस 5 अपॉन 3 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 11 अपॉन 3 लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 11 अपॉन 3, ठीक है, इसको लिख लेंगे हम 11 अपॉन 3, तो यहाँ 11 अपॉन 3 हो जाएगा। अब 2 अपॉन 11 अपॉन 3 को हम सिंपल करेंगे, तो बताइए 2 अपॉन 11 अपॉन 3 को जब सिंपल करेंगे तो क्या कैसे करेंगे, जो नीचे का नंबर है 2 अपॉन 11 अपॉन 3, ठीक है, तो क्या करेंगे इसको 2 इंटू 3 अपॉन 11 क्या हो जाएगा, 6 अपॉन 11 हो जाएगा, 6 अपॉन 11 हो जाएगा। तो 2 अपॉन 11 अपॉन 3 इस पूरे की जगह, ठीक है, 2 अपॉन 11 अपॉन 3 इसकी जगह क्या हो जाएगा, अब 6 अपॉन 11 हो जाएगा। तो इसको हम इरेज कर देते हैं, क्या हो जाएगा यहाँ 6 अपॉन 11 हो जाएगा। आप अपने जब कॉपी में सॉल्व करेंगे तो इसको नेक्स्ट नेक्स्ट मतलब नीचे का नंबर चेंज करके लिखते रहिएगा, क्योंकि वहाँ पे इरेज करने का ऑप्शन नहीं होता कॉपी में, या तो आपको काट के लिखना पड़ेगा। तो ये 6 अपॉन 11 हो गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, अब हम इसको सॉल्व करेंगे 1 प्लस 6 अपॉन 11 को। इसको सॉल्व करेंगे 1 प्लस 6 अपॉन 11 को। तो इसको हम सॉल्व करते हैं 1 प्लस 6 अपॉन 11 को कैसे सॉल्व करेंगे, बिल्कुल सेम स्टेप है, 1 + 6/11, ठीक है। तो 11 बन जाए, 11 हो गया प्लस 6/11, तो 11 + 6 कितना हो जाएगा 17, 17/11 हो जाएगा। तो 1 + 6/11 की जगह, सॉरी 17/11, इसको 17 लिखेंगे, 11 लिख दिया मैंने, 17/11। तो 1 + 6/11 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 17/11। तो इसको हटा के हम अब ये क्या हो गया, सिंपल होके 17/11 हो गया। क्या हो गया, 17 अपॉन, सॉरी ऊपर वाला 17 है, 17/11, ठीक है। अब ये 1/17/11 है, इसको हम सिंपल करेंगे, 1/17/11 है, इसको कैसे सिंपल करेंगे, इसको सिंपल करने के लिए हम क्या करेंगे, 1/17 अपॉन, ये 17 है, 17/11 है, तो ये क्या हो जाएगा, 1 × 11 ऊपर चला जाएगा और 17 नीचे आ जाएगा। तो 1 × 11 कितना होगा, 11 हो जाएगा, तो 11/17 हो जाएगा, ठीक है, 11/17 हो जाएगा। तो इसकी जगह हम क्या लिख लेंगे, 11/17 इस पूरे की जगह, ठीक है, इस पूरे की जगह क्या आएगा, 11/17 आएगा। तो इसकी जगह हम 11/17 लिख लेते हैं, 1 + 11/17 कितना होगा, 1 + 11/17 इक्वल टू कितना हो जाएगा। अब इसको सिंपल करेंगे, 17 बन जाए 17 + 11, तो 17 + 11 कितना होगा, 28/17। यही इसका आंसर हो जाएगा 28/7। अगर यह आंसर नहीं है तो क्या करेंगे हम, 28 को 17 से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1 और 11/17, ठीक है, क्योंकि 17 से 28 को डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, रिमाइंडर कितना बचेगा, 11 बचेगा, तो वही 11 रिमाइंडर है, ठीक है, और 17 से डिवाइड कर रहे हैं और एक होल नंबर 1 आएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, दोनों ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन में दिया होगा उसको आप टिक कर देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 है, इसको सॉल्व करते हैं। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे मैंने एक माइनस लगा के दिखाया है कि अगर माइनस आता है तो माइनस वाला सॉल्व कैसे करते हैं। तो इसमें भी हम बिल्कुल नीचे से सॉल्व करेंगे। सबसे नीचे क्या है, 1 - 1/3 है, पहले इसको सॉल्व करेंगे। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, 1 - 1/3 है, ठीक है, जैसे ऊपर हमने पहले सॉल्व किया था, 3 1 जा 3 आएगा तो कितना हो जाएगा, 3 1 जा 3 और बीच में माइनस है तो माइनस लगाएंगे, माइनस के बाद क्या है, 1 है तो 1 लगाएंगे और अपॉन 3 ऐसी रहेगा, तो कितना आ जाएगा, 2/3, ठीक है। तो 1 - 1/3 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 2/3। तो 1 - 1/3 की जगह क्या होगा, 2/3 हो जाएगा, ये हो गया 2/3, ठीक है। अब 1/2/3 है, 1 को 2/3 से डिवाइड कर रहे हैं तो ये नीचे वाला जो नंबर होता है ये मल्टीप्लाई होके ऊपर क्या होता है, अपोजिट हो जाता है, यानी कि इन्वर्स हो जाता है। तो कैसे हो जाएगा, 1/2/3 क्या हो जाएगा, 3/2 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 1 × 3/2 होगा, तो 1 अपॉन 2 अपॉन 3 यहाँ लिख के दिखा देता हूँ, इक्वल टू 1 इंटू 3 अपॉन 2 होगा। तो 1 इंटू 3 कितना होगा, 3 अपॉन 2, ठीक है। 1 इंटू 3 3 रहेगा, सेम रहेगा, तो 3 अपॉन 2 हो जाएगा। तो इस 1 अपॉन 2 अपॉन 3 की जगह क्या लिख सकते हैं हम, 3 अपॉन 2 लिख सकते हैं। तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, 3 अपॉन 2, ठीक है। तो यहाँ हमने लिख लेंगे 3 अपॉन 2, ये हमने लिख लिया। अब क्या बचा नीचे, नीचे बचा 1 प्लस 3 अपॉन 2। अब सबसे पहले 1 प्लस 3 अपॉन 2 को सॉल्व करेंगे तो बताइए क्या होगा, 2 इंटू 1 कितना होगा 2 और प्लस 3 कितना होगा 5, तो 5 अपॉन 2 हो जाएगा। तो 1 अपॉन 5 अपॉन 2 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 1 अपॉन 5 अपॉन 2, ठीक है। ये ऊपर वाला 1 ऐसे ही रहेगा, इसको ये जो ऊपर वाला 1 है ये ऐसे ही रहेगा, इक्वल टू 1 अपॉन, और जो नीचे वाला है 1 प्लस 3 अपॉन 2, इसको सिंपल करेंगे तो ये हो जाएगा 5 अपॉन 2, ठीक है। 1 अपॉन 5 अपॉन 2 हो जाएगा। अब इसको 1 अपॉन जब 5 अपॉन 2 है तो ये क्या हो जाएगा, नीचे का नंबर ऊपर जाके इन्वर्स हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा 2 अपॉन 5 हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 2 अपॉन 5, और यही इसका आंसर होगा, 2 अपॉन 5 इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि 1 इंटू 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम रहेगा, 1 इंटू 2 2 ही रहेगा और नीचे 5 बचेगा, तो इसका आंसर 2 अपॉन 5 होगा। अब क्वेश्चन नंबर 4 है, क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करते हैं। अलग तरीके का क्वेश्चन है, एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन भी आते हैं। इफ़ क्या दिया है, इफ़ यानी कि यद 2 equal to x plus 1 upon 1 plus 1 upon 3 plus 1 upon 4 है, तो हमें क्या करना है, x की वैल्यू हमें निकालनी है कि x की वैल्यू क्या होगी। बिल्कुल सेम मेथड है, सेम मेथड से हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले ये नीचे का 3 प्लस 1 अपॉन 4 को हम सॉल्व करेंगे तो बताइए 3 प्लस 1 अपॉन 4 कितना हो जाएगा, 13 अपॉन 4 हो जाएगा। कितना हो जाएगा 13 अपॉन 4, ठीक है। 4 इंटू 3 कितना होगा 12 और प्लस 1 अपॉन 4, तो कितना हो जाएगा ये 13 अपॉन 4 आ गया। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं 13 अपॉन 4, क्या लिखेंगे हम 13 अपॉन 4, ठीक है। अब 1 अपॉन 13 अपॉन 4 है तो क्या हो जाएगा 4 अपॉन 13 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, जो नीचे का नंबर है ऊपर जाके इन्वर्स हो जाएगा, 4 अपॉन 13 हो जाएगा, यानी कि 13 अपॉन 4 का उल्टा 4 अपॉन 13 हो जाएगा और इंटू 1 रहेगा तो 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, 4 अपॉन 13 ही रहेगा। तो 1 अपॉन 13 अपॉन 4 की जगह हम क्या लिख सकते हैं 4 अपॉन 13 लिख सकते हैं। तो यहाँ पे 4 अपॉन हम 13 लिख लेंगे, क्या लिखेंगे 4 अपॉन 13, ठीक है। अब क्या सॉल्व करेंगे हम, इसको सॉल्व करेंगे 1 प्लस 4 अपॉन 13 को, ठीक है। 13 इंटू 1 कितना आएगा 13 प्लस 4 कितना आएगा 17, तो 17 अपॉन 13 आएगा। कितना आएगा 17 अपॉन 13। तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे 17 अपॉन 13, ठीक है। अब 1 अपॉन ये है 1 अपॉन 17 अपॉन 13, तो ये क्या होगा ऊपर जाके बताइए, 3 अपॉन सॉरी 13 है, ये नीचे 13 है, 17 अपॉन 13 है, इसको 17 अपॉन 13 लिख लेंगे। अब इस पूरे को हम सॉल्व करेंगे, 1 अपॉन 17 अपॉन 13 है तो क्या हो जाएगा, 13 अपॉन 17 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 13 अपॉन 17। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन 17 अपॉन 13 की जगह इसको हम डिलीट करते हैं, ठीक है। डिलीट करके यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, 2 प्लस x 13 upon 17, ठीक है। तो क्या आ गया, 2 equal to x plus 13 upon 17 आ गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। 2 इक्वल टू हमारा क्या आया था, x plus 13 upon 17। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, x हमें कैलकुलेट करना है, तो ये 13 अपॉन 17 इधर लाके माइनस हो जाएगा, तो 2 माइनस 13 अपॉन 17 इक्वल टू x, ठीक है। तो x equal to कितना हो जाएगा, तो 2 माइनस 13 अपॉन 17, जब इसको सिंपल करेंगे तो बताइए कितना आंसर आएगा। इसकी वैल्यू आएगी जब कैलकुलेट करेंगे तो 17 इंटू 2 कितना आएगा, 34 आएगा। 34 माइनस 13 कितना होगा, 21, 21 अपॉन 17 हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, x equal to हो जाएगा 21 अपॉन 17, ठीक है। या तो ऑप्शन में ये दिया होगा 21 अपॉन 17, अगर 21 अपॉन 17 नहीं है तो 17 से 21 को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 17 1 जा 17, कितना रिमाइंडर बचेगा बताइए, 4 रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। 4 रिमाइंडर को ऊपर रख देंगे और 17 को नीचे लिख देंगे, तो या तो यह आंसर होगा 1 और 4/17 या 21 अपॉन 17। तो x की वैल्यू कितनी होगी, 21 अपॉन 17 होगी या 1 और 4 अपॉन 17 होगा, इन दोनों में से कोई एक होगा और दोनों ऑप्शन ठीक होंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 है, लास्ट क्वेश्चन है। If 2x upon 1 plus 1 upon 1 plus x upon 1 minus x equal to 1 है, तो हमें क्या निकालना है, x की वैल्यू हमें निकालनी है। तो कैसे x की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, बिल्कुल सेम मेथड अपनाएंगे। इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये नीचे का जो है 1 plus x upon 1 minus x, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो नेक्स्ट पेज में सॉल्व करके दिखाता हूँ। 1 प्लस एक्स, ठीक है, अपॉन, इसको ठीक से लिखते हैं क्योंकि हमें जो ये लाइन है ये प्लस के बगल में आनी चाहिए, बिल्कुल उसके लाइन में आनी चाहिए। 1 plus x upon 1 minus x, ठीक है, यही तो था, 1 plus x upon 1 minus x. कैसे सिंपल करेंगे इसको, ब्रैकेट लगा लेते हैं, 1 minus x into 1, 1 minus x ही रहेगा, 1 माइनस एक्स। अब ये प्लस है तो प्लस लगाएंगे, प्लस क्या है ये एक्स है तो एक्स लिखेंगे अपॉन 1 माइनस एक्स, ठीक है, ये x plus का है, ये x minus का है, कट जाएगा, क्या आएगा 1 अपॉन 1 माइनस x। ठीक है, क्या आएगा 1 अपॉन 1 माइनस x। तो इसकी जगह 1 plus x upon 1 minus x की जगह क्या लिख सकते हैं हम, इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, 1 upon 1 minus x, क्या लिख सकते हैं 1 अपॉन 1 माइनस x। कितना आया था हमारा, 1 अपॉन 1 माइनस x आया था। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं 1 अपॉन 1 माइनस एक्स। ठीक है, अब हम इस पूरे को सिंपल करेंगे, जो 1 अपॉन 1 अपॉन 1 माइनस एक्स है, तो बताइए इसको कैसे सिंपल करेंगे। 1 अपॉन क्या था, 1 अपॉन 1 अपॉन 1 माइनस एक्स है, तो ये डबल फ्रैक्शन हो गया नीचे वाला, यानी कि 1 को हम 1 अपॉन 1 माइनस एक्स से डिवाइड कर रहे हैं। तो कैसे इसको मैंने सिंपल करने का तरीका बताया था, ऊपर वाला न्यूमरेटर जो ये 1 है ये ऐसे ही रहेगा, तो 1 को मैंने ऐसे ही रख दिया, और नीचे का ये जो फ्रैक्शन है 1 अपॉन 1 माइनस एक्स, ये इंटू मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, 1 माइनस एक्स ऊपर हो जाएगा और 1 नीचे रहेगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, जब किसी भी नंबर को 1 से डिवाइड करते हैं तो नंबर सेम रहता है। जब 1 माइनस एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे 1 से तो 1 माइनस एक्स ही रहेगा, और जब 1 से डिवाइड करेंगे तब भी 1 माइनस एक्स रहेगा। तो कितना आ जाएगा, 1 माइनस एक्स आएगा। तो 1 upon 1 minus 1 upon 1 upon 1 minus x की जगह क्या लिख सकते हैं हम, 1 माइनस एक्स। क्या लिख सकते हैं हम, 1 माइनस एक्स। क्या हो जाएगा यहाँ पे, 1 माइनस एक्स। ठीक है, अब 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा, ये 1 प्लस 1 2 हो जाएगा, ऊपर कितना है 2x, तो 2x upon 2 minus x equal to 1 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2x upon 2 minus x equal to 1 हो जाएगा। ठीक है, अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसके नीचे 1 लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, 2x को इस 1 से और इस 2x को ऊपर वाले 1 से, तो 2x equal to कितना आएगा, 2 माइनस एक्स। ठीक है, x इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 3x कितना हो जाएगा, 2x plus x equal to 2, 3x equal to कितना होगा, 2 हो जाएगा, तो x equal to कितना आएगा, 2/3। और यही हमें x की वैल्यू निकालनी थी और x की वैल्यू आ गई 2/3। तो जो लैडर के क्वेश्चन होते हैं, यानी कि सीरीज़ के डिवीजन के क्वेश्चन होते हैं, उसको बिल्कुल नीचे से सॉल्व करते हैं, स्टेप बाय स्टेप आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आपका बिल्कुल ठीक आएगा। आज के क्लास में इतना ही। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करते रहें। Thank you.